यह वह बीटा टबीत करब है यहां बैठ जाए पतने यह वह बेटा क्या खाय सुभा से गर कह तुमारा एक बर चल मेरे साथ चल ज्याद़ दिक्कत हो रही है और भाई एक बर अगर कहा है तुमारा भाई आप जानते हैं उस लड़की को यही इधर ही वहटा हो रहे ज्यादे दिसकत हो रही है उन्हां десятकिशत 고양ा एंदा सबस्कुन MORE भाई है कि तबियत ज्यादे खराब होरी लड़की की बैटा हुआ क्या पर तुम्हें गलेम उर गलेम कुछ दिक्कत हो रही है हम अ जाओ भाई पता नियुम को यहार क्या हो गया इसकी तबिच मेस बहुत ज्यादे खराब होगी कौन से फ्लोर पर हैती हूं है पानी वानी है तुम्हार पास चलो भाई मुझे ऐसा लग रहा कि इसकी मम्मी ने शायद कुछ इसे गलत खाने के लिए दे दिया कुछ ऐसा लग रहा मुझे कहा उपर चलो इसकी भाई कुछ ज्यादा तब्या थराब हो रही है आजाओ पता है आप क्या खालिया बस खाना ही खाया है अरे बैन जी दर्वादा खुलो आपकी बच्ची की तविए खराब है बेटा ज्यादे दिक्कत हो रही है आपकी बेटी है आप ये बताओ इससे क्या खाने के लिए दिया आपने जो इसकी तविए खराब होगी इतनी नौर्म ने जो टिफिन में लैंच देते वहीं दिया तिफिन में क्या दे आपने रोटी सब्सक्राइब गरम ताजा और गर इसकी तविए खराब है आपने जो इसे गरम खाना दिया है उसकी वज़े से इसके गड़े में दिक्कत हो गई और हो सकता इस लड़की को कैंसर भी हो जिससे इसकी जान भी जा सकती है दोस्तों ये देखो एक मा अपनी बच्ची की जान कैसे ले रही है और ऐसी ये अकेली छोर्ष कि माह है बेटा इधर आज़ एएसे प्लास्टिक के टिफिन में लोग गरम करके खाना देते हैं और गरम खाना देने से होता क्या है कैंसर बंता बच्चों में आज कर आप देखना ज्यादा बच्चों में कैंसर के कैंसर पाया जा रहा रहा है उसका सब से बड़ strictly प्लास्टिक में मिलकर प्लास्टिक के छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे कंड जो हमारी नेगड़ आई से हमें दिखते भी नहीं वो कंड हमारे शरीर के अंदर जाते हैं और बच्चों के अंदर इतनी इम्मुनिटी पावर होते नहीं और कैंसर पैदा हो जाता है जागर खोड़े की जरूरत है आप जैसा की देख सकते हो यह बच्ची बिल्कुल हश्ट पूश्ट है मगर ऐसे बहुत से बच्चे हैं जिनकी जान आज खत्रे में हैं तो मेरी आप सबसे हाथ जोड़ के विनितिये कोई भी माता भेंड प्लास्टिक के टिफिन में गरम ख खाना दिए वह ठंडा हो के मिलता है मगर उसमें कैंसर बनके मिलता बच्चो को आप क्या कर सकते हो इससे बसने के लिए सबसे पहले कोशिश करें कि प्लास्टिक कट इफिन यूज ना करें और दूसरी चीजा अगर आप प्लास्टिक यूज फिर भी कर रहे हो कोई दिक्क ही मिलता है तो आप गरम खाना ना देकर ठंडा करके दे उससे क्या होगा कि प्लास्टिक गल-गल के खाने के साथ बच्चे के पेट में नहीं जाएगी विश्वास मानों मेरे भाई आज कल बच्चों की इतनी ज्यादा बूरी हाला तो देखी भी नहीं जाती और सबसे ज्या प्लास्टिक के टिफिन में ऐसे खाना लेकर जा रहे हैं तो आज ही सतर्क हो जाए और कोई भी गरम चीज प्लास्टिक के बरतन में ना लेकर जाए वरना वह सीधा-सीधा आपको कैंसर बना रही है आपको पता भी निचलेगा पांस साल बाद अपना चेक-ब करवाएंगे आपके अंदर कैंसर पाये जाएगा भाई और यह गैरेंटीड है जैहिंद जैभारत इस वीडियो को शेर करके पुरे समाज में एक अच्छा मेसिज पहुचाए